नमस्कार मैं विहारी बाबु है मिराज जैसे कि आप लोगे सुनते हूंगे पहले आपके दादा दादी जो पोटे थे और कहानी सुनाते थे अपने पोता लग को तो आज भी एक प्लेइस्कूल है जोबरा में जो एक छोटा सा बच्चा आपको कहानी सुनाएगा नमस्ते मेरा नम अन्स बाबु मैं प्लेइस्कूल में पता हूं आज मैं खरगोस आउ रायन का कहानी सुना आजने जा रहा हूं एक जंगल में बहुत से जानवा रही को से रहते थे वही जंगल में एक से राया बहुत से जानवा को मार मार के खाने लगा सब जानवर रास थे इसमें से खरगोस ने मिटिंग करवाया बोला कि हम सब सेर के पास जाएंगे, बोलेंगे कि हम एरोज आपके पास एक सेर आएगा, जानवर आएगा, बारी बारी से सब जानवर जाने लगे और एक दिन खरगोश की बारी थी, खरगोश बहुत दुडा था, वो धीरे धीर उसके साथ चल गया बोला, शेर सेर, एक का सेर मेर साथ आरा में आएगा था था, तो वो एक जानवर का आठी समय मार जिजी आ, उखा गया, बोला कि, वो उसेर, उसेर सेर बोलता है, चलो मुझे दिखाओ, उखरगोश बोलता है, शेर सेर, ये कुए के अंडर है, उधाखता है, हाँ जी है, उसने चलांग लगाने ची, इस तरह ये सेर मर जाता है, और खरगोश की जान बर जाती है, और सब जानवर खरगोश की टारिफ करने लगते हैं.